नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। सिद्धार्थनगर में मूर्ति विसर्जन जैसे धार्मिक कार्य के दौरान असलहा लहराते हुए एक वीडियो सोशल मीडिया पर viral हो रहा है। वो वीडियो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। 3 दिन के अंदर शोहरतगढ़ में धार्मिक कार्यक्रमों के दौरान असलहा लहराने की ये दूसरी घटना बताई जा रही है। viral हो रहे वीडियो में मूर्ति विसर्जन के दौरान डीजे के गीतों पर झूम झूम कर थिरकते, असलहा लहराते साफ ये युवक नजर आ रहा है। ये देखिए, शोहरतगढ़ थाना क्षेत्र के मेन मार्केट का ये viral वीडियो बताया जा रहा है। सिद्धार्थनगर की तस्वीरें आप देखेंगे, जहां मूर्ति विसर्जन के दौरान माहौल बिगाड़ा गया है। धार्मिक कार्य में असलहा लहराने का वीडियो तेजी के साथ viral हो रहा है। कोई भी हादसा हो सकता था, लेकिन उसके बावजूद भी युवक को ये समझ नहीं आया। वो एक के बाद एक डीजे पर थिरकता रहा और असला लहराता रहा। तो सिद्धार्थनगर की तस्वीरें, शोहरतगढ़ थाना क्षेत्र के मेन मार्केट का ये वीडियो बताया जा रहा है। इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी दीप मेरे साथ लाइव जुड़ गए हैं सिद्धार्थनगर से। दीप, 3 दिन में दूसरी घटना, मूर्ति विसर्जन का मौका और वहां पर इस तरह से असला लहराया जा रहा है। कोई भी हादसा हो सकता था। इस युवक पर किस तरह की कार्रवाई की गई है?
जी, मैं आपको बता दूं, ये सिद्धार्थनगर जिले के शोहरतगढ़ थाना क्षेत्र का मामला है। ये शोहरतगढ़ नेपाल बॉर्डर से सटा हुआ है, बड़ी घनी आबादी का क्षेत्र है, जहां पे जो है मूर्ति विसर्जन के दौरान जो है सैकड़ों लोग डीजे पर डांस करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसमें एक युवक असलहा लहरा रहा है। इस तरीके से असलहा लहराना पुलिस पर बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा करता है, उनकी सुरक्षा पर, उनकी व्यवस्था पर, कि उनके इतने बड़े प्रोग्राम में क्या वहाँ पे कोई पुलिस वाला नहीं था और इस तरीके से असलहा लहरा रहा था और किसी की नज़र उस पर नहीं पड़ी। आपको बता दें, ये वीडियो जब सोशल मीडिया पे viral होने लगा तेजी से जो है, और इस पर पुलिस ने जो है संज्ञान लिया है और मुकदमा दर्ज कर इस युवक की जो है तलाश की जा रही है। जी।
बिल्कुल दीप, लेकिन देखा जाए तो एक धार्मिक सम्मेलन, इतनी ज्यादा भीड़ और कुछ तस्वीरें ऐसी भी सामने आती हैं जहां पर नशे में युवक जो है वो नाचते थिरकते हुए नजर आते हैं। इस वीडियो में भी कुछ ऐसा ही नजर आ रहा है। तमंचा लहराते ये युवक डीजे पर डांस कर रहा है। हादसा हो सकता था, गनीमत रही कि हादसा नहीं हुआ, लेकिन क्या ये असले का लाइसेंस इसके पास है या फिर अवैध तरीके से अर्जित किया हुआ है? इस पूरे मामले पे पुलिस क्या कह रही है?
जी, इसको लेकर मैंने जिले के एसपी से बात करने की कोशिश की थी, बात मेरी नहीं हो पाई, लेकिन पुलिस इसमें जो है जांच कर कार्रवाई करने की बात कह रही है। इस युवक की तलाश की जा रही है। पुलिस जब इस युवक को पकड़ लेगी फिर उससे खुलासा होगा कि ये अवैध असलाह था या लाइसेंसी असलाह था। अगर लाइसेंसी भी था तो इस तरीके से किसी धार्मिक प्रोग्राम में किसी जगह असलहे का प्रदर्शन नहीं होना चाहिए। ये युवक को पता होने था कि नहीं था, इस तरीके से असलाह प्रदर्शन कर रहा था, इसको इसके अंजाम के बारे में नहीं पता था जिस तरीके से ये थिरक रहा था। अब मामला जांच का विषय है, पुलिस इस पर जांच कर रही है। जब ये युवक पकड़ा जाएगा तब क्लियर हो पाएगा कि ये अवैध असलाह था और इसके ऊपर पुलिस क्या कार्रवाई की। जी
दीप, क्या इस असले से फायरिंग भी की गई है?
नहीं, इस असलहे से फायरिंग नहीं की गई थी। इसको लेकर ये जो है केवल डांस कर रहा था, क्योंकि डीजे पे बहुत तेज से डीजे बज रहा था जिसमें सैकड़ों लोग वहां शामिल थे, डांस कर रहे थे। मूर्ति विसर्जन का समय था। मेरे जिले में मूर्ति विसर्जन हमेशा 10वीं दिन होता है, लेकिन शोहरतगढ़ क्षेत्र में जो है 11वें दिन होता है, सबसे आखिरी दिन पे किया जाता है। और वहाँ पे प्रोग्राम रखा गया था, बहुत भव्य प्रोग्राम था, जिसमें युवक पता नहीं कहाँ से आया और असलहा लेकर इसमें जो है डांस करने लगा लोगों के बीच में, और लोग भी डांस करने में मस्त रहे, किसी की नजर नहीं पड़ी। लेकिन जब कहीं डांस होता है, कोई प्रोग्राम होता है तो वीडियो बनाया जाता है, जिसमें ये वीडियो बन गया और सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से viral होने लगा, जो बहुत चर्चा का विषय बना हुआ है। जी।
ठीक है दीप, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो सिद्धार्थनगर की तस्वीरें आप देख रहे हैं, वीडियो तेजी के साथ viral हो रहा है जिसमें मूर्ति विसर्जन के दौरान डीजे पर डांस करते हुए एक युवक असलाह लहराते हुए नजर आ रहा है। फिलहाल पुलिस का कहना है कि इस पूरे मामले में जांच पड़ताल की जा रही है। जो असलाह है वो लाइसेंसी था या अवैध तरीके से रखा हुआ था, इस बात की भी जांच पड़ताल की जा रही है। फिलहाल के लिए इतना ही, आप बने रहिए news world india के साथ।